बिया मैं एक मिनिट में हूँ कहा जाना है? वो आगी स्टेशनरी पे पर स्टेशनरी पे क्यों जाना है तुमको? बिया मुझे इंडिन फ्लाग खरीदना है ओ, हर घर तिरंगा केंपेइन को सपोर्ट करने के लिए that's very good पर क्या तुमने सोचा है कि तुम कौन सा फ्लेग लोगी? पता नहीं भीया, जो भी मिल जगा ले लूँगी ओके, पर 15 ओगस्ट के बाद इस फ्लेग का क्या करोगी तुम? नहीं भीया, ये तो नहीं सोचा तो अब ये हमको सोचना चाहिए क्योंकि ऐसा कई सालों से देखा गया है कि Independence Day के बाद कई लोग फ्लेग्स को लिटर कर देते हैं इससे बहुत सारा वेस्ट तो जनरेट होता ही है पर साथ ही ज़रा सोचिए कि क्या ये हमारे फ्लेग का डिस्रिस्पेक नहीं है? तो फिर हमें क्या करना चाहिए? सबसे पहले देखते हैं कि मार्केट में कौन से फ्लेग्स अवेलेबल है इंडिया में सिंगिल यूज प्लास्टिक के बैन होने के बावजूत आज भी मार्केट में प्लास्टिक के फ्लेग्स देखने को मिल रहे हैं और ये एक बहुती बड़ा कंसर्न है क्योंकि प्लास्टिक को डिकंपोज होने में 400 से 500 साल लग सकते हैं तो फॉर शॉर हमें प्लास्टिक फ्लेग्स तो नहीं खरीदने चाहिए सेकेंड पेपर फ्लेग्स वर्ल्ड में अराउंड 93% पेपर आज भी ट्रीज को काटके बनाया जाता है तो अगर हम पेपर फ्लेग्स को खरीदते हैं तो कहीं न कहीं हम दीफॉरेस्टेशन को सपोर्ट कर रहे हैं और इसका सॉल्यूशन है ये थर्ड ओप्शन क्लॉट फ्लेग्स अक्कॉर्डिंग टू लॉओ ट्रेडिशनली इंडियन नेशनल फ्लेग्स को बनाने का करेक्ट और एकसेप्टेड मदीरियल खावी हुआ करता था पर रीसेंटली फ्लेग्स कोट को रिवाइस किया गया और अब हम फ्लेग्स को ओफिशियली कॉटन, गूल, सिल्क और पॉलिस्टर से भी बना सकते हैं वैसे क्लॉट फ्लेग्स आसानी से मार्केट में मिल रहे हैं इससे होगा ये कि हम इंडिपेंडेंस दे के बाद फ्लेग को इस तरह से फोल्ड करके रख सकते हैं और नेक्स्ट ये फिर से इंडिपेंडेंस दे के आसपास इस flag को अपने घर के बाहर hoist कर सकते हैं ये तो बहुत अच्छा option है भीया लेकिन cloth flag रहे थोड़ा महेंगा होगा शायद सब लोग afford ना कर सकें इसका solution बहुत ही simple है आप किसी भी post office में जाके cloth flag को सिर्फ 25 रुपए में ले सकते हैं सिर्फ 25 रुपए में और तो और आप घर बैटे भी cloth flag को order कर सकते हैं आपको e-post office.gov.in पे जाना है और flag को order करना है और विद no delivery charges सिर्फ 25 रुपए में flag आपके घर पे deliver हो जाएगा Just to inform you कि post office से flag order करने पे pole साथ में नहीं आएगा तो वो आप घर पे पड़े किसी भी rod को pole की तरह use कर सकते हैं इस flag को हम हर साल बार-बार hoist करके हर घर तिरंगा campaign को हर साल का campaign बना सकते हैं इससे ना कोई waste generate होगा और ना ही हमारे flag की disrespect होगी तो अगर आपको लगता है कि हमें Indian flag की disrespect नहीं होने देनी है और proudly Independence Day पे Indian flag भी लहराना है तो कोशिश करिएगा कि जादा से जादा लोगों को इस information के बारे में पता चले That's it for this video See you next Wednesday हम ऐसे ही environment awareness पे फिल्म्स बनाते हैं तो अगर आप environment को लेके थोड़ा सा भी serious हैं और उससे save करना चाहते हैं तो आप ecoflex नाम के facebook group को कर सकते हैं इसमें हम ऐसे लोगों की community बनारा चाहते हैं जो environment के betterment के लिए कुछ कर रहे हैं तो अगर आप किसी ऐसे को जानते हैं या आप खुद कुछ ऐसा कर रहे हैं तो आप इस group में जाके post कर सकते हैं So that all लोगों को इसके बारे में पता चले Link description में में चेट हैं Thank you and take care